पहले तो मुझे बुमराह की जो वाइफ है उससे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आज बुमराह के लौड़े पे मैं बैठूंगा, प्लीज़ मुझे बैठने दो। बुमराह के साथ सोऊंगा भी मैं, उसके लौड़े पे भी मैं बैठूंगा भाई। बुमराह what a player. सबसे पहले मैं कांग्रेट्स करूंगा इंडियन टीम को। जैसा कि मैंने प्रेडिक्ट किया था पहले कि इंडिया ही वर्ल्ड कप जीतेगी, स्टार्टिंग में ही प्रेडिक्ट कर दिया था, केकेआर के लिए प्रेडिक्ट किया था कि केकेआर जीतेगी। प्रेडिक्शंस एकदम सही हो रहे हैं। मैंने खाली इंडिया और इंग्लैंड फाइनल बोला था, पर इंडिया और साउथ अफ्रीका फाइनल हुई और इंडिया जीत गई है। बहुत बाहर बहुत खुशी का माहौल है, लोग पागल हो चुके हैं, सारी बैंड बज रही है, फटाके फूट रहे हैं। Bumrah ultimate respect, player of the tournament. Axar Patel भाई, तूने आज सिर्फ इंडिया को ही नहीं कोहली को भी बचाया है। कोहली को समझ कम से कम उसकी तीस परसेंट प्रॉपर्टी तेरे नाम कर देनी चाहिए, क्योंकि वो आज इतना बचा है, इतना। अक्षर पटेल बहुत ही अच्छा केमियो था बीच में, जो भी 47 कुछ रन्स बनाए। बॉलिंग में हाँ थोड़ा हो गया ऊपर नीचे, पर जो रन्स बनाए वो बहुत काम आए। और बात करूंगा Rohit Sharma. Rohit Sharma की कैप्टनसी बहुत बाप की है, एकदम बाप की है कैप्टनसी। मज़ा आ गया Rohit Sharma की कैप्टनसी देख के ये वर्ल्ड कप में। और जिस हिसाब से बुमराह को यूज़ किया है, पांड्या को यूज़ किया है, अक्षर पटेल, कुलदीप और सबको यूज़ किया है, अनबीटन जीती है teamindia हमारी। बहुत one sided world cup, one sided इतना भी वन साइडेड नहीं, थोड़ा वन साइडेड वर्ल्ड कप हुआ। साउथ अफ्रीका भी फाइनल तक अनबीटन थी, फाइनल में जाके हारी इंडिया के हाथों, मात मिली, प्रूव किया कि क्यों चोकर्स है साउथ अफ्रीका। और बात करेंगे मैच रिएक्शन, मैच बहुत अच्छा था, एकदम लास्ट बॉल तक मैच गई है तो वो हमेशा अच्छा ही होता है। viratkohli ने आज अच्छा परफॉर्म किया, बहुत स्लो परफॉर्म किया, पर एंड में बच गया। सच बताऊं, बॉलर्स ने आज viratkohli को बचा लिया है, वरना आज बाहर viratkohli के पुतले जल रहे होते थे। मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ। और एक चीज़ देखकर बहुत अच्छी लग रही है कि फैंस जो है अभी पूरा बैटिंग नेशन नहीं रहा है, सिर्फ बैट्समैन को एडमायर नहीं करता है, अप्रिशिएट नहीं करता है, पूरी टीम को अप्रिशिएट किया जा रहा है बाहर। आज पूरी टीम का नाम बाहर रोशन है, सिर्फ कोहली और Rohit Sharma नहीं है आज, आज सबकी, आज सबको बहुत अच्छे तरह प्रेस किया जा रहा है। अर्शदीप सिंह, बुमराह, हाँ जडेजा का कुछ कंट्रीब्यूशन नहीं था, पर hardikpandya बहुत ही अच्छा रिडेम्पशन रिवेंज आया है, एकदम मस्त। अभी तेरे को कोई बू नहीं करेगा, किसी ने बू किया ना वो साला गद्दार है एक नंबर का, उसको क्रिकेट कुछ नहीं पता है, मैं इतना भी बता रहा हूँ। बहुत ही अच्छा माहौल है। पर, पर ये जो भी अभी प्रेम कथा हुई, या जो भी अभी स्टोरीज हुई, अब बात ये है, viratkohli और rohitsharma ने अनाउंस कर दिया है अपना रिटायरमेंट। अब वो नहीं खेलेंगे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल। हाँ, ओडीआई और टेस्ट मैचेस खेलेंगे, पर टी ट्वेंटी से रिटायर ले लिया है रिटायरमेंट। बोल रहे हैं कि अभी आगे बच्चे लोग संभालेंगे। थोड़ा लेट हुआ है ये सब, पर ठीक है, जीत के गए हैं, ये इम्पोर्टेंट है। और बात करेंगे अभी क्या होगा नेक्स्ट इनके लिए। हाँ, ये रहेंगे दूर इंटरनेशनल क्रिकेट से। अब हम लोग का वेट जो है वो ख़त्म हुआ। 2007 से लेके 24, 17 साल हम लोग 17 साल वेट किया है t20worldcup का, कुछ 11 साल वेट किया है हम लोगों ने आईसीसी ट्रॉफी का, जो कि ख़त्म हुआ। अब थोड़ा जो लोग हैं उनके अंदर से प्रेशर थोड़ा कम हुआ आईसीसी टूर्नामेंट का। अगला t20worldcup हार भी जाएंगे तो उतना दुख नहीं होगा, पर जितना अभी होने वाला था। साउथ अफ्रीका ने बहुत अच्छा खेला है, बहुत अच्छा, मतलब एक टाइम पे पूरा मैच में थी। क्लासन का विकेट, hardikpandya ने आके मैच जो पलटा है, बुमराह ने जो एंड के ओवर्स निकाले हैं, अर्शदीप सिंह, मज़ा आ गया देख के। पूरा टीम एफर्ट था, डिजर्विंग वर्ल्ड कप विनर थी teamindia, डिजर्विंग। और ये बात और ये चीज़ सबसे अच्छी लग रही है कि अब पूरे टीम को प्रेस किया जा रहा है, सिर्फ कोहली और rohitsharma को नहीं किया जा रहा है या सिर्फ कोहली को नहीं किया जा रहा है। तो मज़ा आ गया वर्ल्ड कप में। अब बात करेंगे कि आगे क्या होने वाला है। आगे अब आने वाले हैं हमारे gautamgambhir साहब, new Indian head coach. Rahul Dravid को मिल गया है एक परफेक्ट फेयरवेल। सूर्य कुमार यादव क्या कैच पकड़ी है, तुम सबके वजह से राहुल द्रविड़ अपने चेहरे से एक खुशी लेके जा रहा है इंडियन टीम से। और अब आने वाला है न्यू एरा, पूरे यंगस्टर्स आएंगे। हाँ, उन पे प्रेशर होगा, सीधी बात है। आ, इतना जल्दी एक्सपेक्ट मत करो उन लोगों से सब कुछ जीतने का, थोड़ा टाइम तो लगता ही है। viratkohli अपना पहला t20worldcup जीता है अपने 15-16 साल खेलने के बाद, यार टाइम तो लगता ही है, सीधी बात है। और 17 साल हो गए आईपीएल नहीं जीता है। बहुत अच्छे सेलिब्रेशंस चालू है। अब बात करेंगे आगे आने वाली चीज़ों की। ठीक है, अभी थोड़ा इंटरेस्ट निकल जाएगा लोगों का क्रिकेट देखने से, क्योंकि अभी अभी वर्ल्ड कप जीते हैं तो अभी क्या है, सब बच्चे लोग जाएंगे टूर्स पे खेलने के लिए, तो इसलिए थोड़ा इंटरेस्ट निकल जाता है, सीधी बात है लोगों का। पर चेंजेस आएंगे, कोच आने वाला है नया, वो अंदर क्या चेंजेस लाता है, बिहेवियर, ये सब एटीट्यूड सब चेंजेस होगा। हमारा टी ट्वेंटी का नेक्स्ट कैप्टन होगा hardikpandya। hardikpandya जो है वो अभी हमारा होगा teamindia का टी ट्वेंटी का कैप्टन। और पूरा जो वाइट बॉल क्रिकेट है टी ट्वेंटी में वो संभालेगा hardikpandya।
फिर बुमराह तो रहेगा ही टीम में। बुमराह बहुत नेक्स्ट लेवल कंसिस्टेंसी है। अभी के टाइम पे सबसे best player in the world है अभी के टाइम पे। कोई किसी का कोई भी ज़रूरत नहीं है, हिम्मत नहीं है किसी और को बेस्ट प्लेयर बोलने की, क्योंकि वो सिर्फ बुमराह है आज के टाइम पे। और बुमराह तो रहेगा, पांड्या, जायसवाल, शुभमन गिल, रिंकू सिंह, ये लोग सब अभी फ्यूचर संभालने वाले हैं टी ट्वेंटी में। और बात करें ओडीआई में, ओडीआई में अभी गंभीर आएगा तो मालूम पड़ेगा कि वो Rohit Sharma, देखो Rohit Sharma कैप्टन रहेगा ओडीआई का, इतना मैं बता सकता हूँ आप लोगों को, क्योंकि गंभीर को चाहिए Rohit Sharma कैप्टनसी करे और दो तीन साल शायद अगला वर्ल्ड कप भी करे। पॉसिबल है कि नहीं, उसका फिटनेस इश्यूज होता है थोड़ा बहुत, देखेंगे हम लोग। पर गंभीर नहीं चाहेगा कि Rohit Sharma कैप्टनसी छोड़े। और viratkohli खेलेगा या नहीं, अभी देखो छोटे छोटे टूर्स तो नहीं खेलेंगे, सिर्फ अभी ये लोग मेरे को लग रहा है सीधा चैंपियंस ट्रॉफी का तैयारी अभी ये लोग चालू करवाएंगे अभी जो सीनियर प्लेयर्स है। रविंद्र जडेजा, मैं सीरियसली बोल रहा हूँ अभी कि रविंद्र जडेजा मुझे नहीं लगता है टीम में रहना डिजर्व करता है। वो तो इस वर्ल्ड कप में भी डिजर्व नहीं करता है। उसके अगर आप स्टैट्स देखोगे वर्ल्ड कप के, उसने कितने ही रन्स किए हैं, किसी बॉलर के भी रन्स उससे ज़्यादा है, तो अनडिजर्विंग है एकदम प्लेयर। सच बताऊंगा, कुछ आ, सिर्फ अपने चार ओवर डालने की वजह से उसका थोड़ा है इम्पैक्ट, पर सच बताऊंगा टाइम ख़त्म है। रविंद्र जडेजा आप प्लीज़ आप टीम छोड़िए, खुद से छोड़ना भी तुम लोगों को कुछ करना चाहिए। और आगे अभी यंगस्टर्स को चांस दो। अक्षर पटेल बहुत अच्छा प्लेयर है, बहुत अच्छा प्लेयर है। बैटिंग में जो उसने इम्प्रूव किया है ना, मैं सच बता रहा हूँ, इंडियन फैंस, आप लोग जो भी न्यूट्रल फैंस हो ना, आप लोग भी थोड़ा सोचो कि अभी सीनियर प्लेयर्स का टाइम ख़त्म हो रहा है धीरे धीरे, आपको भी ये चीज़ एक्सेप्ट करनी है कि क्या है कि सबको एक दिन जाना ही पड़ता है। क्योंकि सचिन गया, द्रविड़ गया, सहवाग, ये लोग भी गए हैं, कुंबले, ये लोग सब गए हैं, गंभीर गया था, वर्ल्ड कप जिता के चले गए हैं ये लोग सब ना, या इनको निकाला गया था, चलो ठीक है। पर अब ये क्रिकेट वैसा नहीं रहा है, अब खुद छोड़ना पड़ेगा सीनियर प्लेयर्स को, क्योंकि उन लोगों का बाहर सपोर्ट इतना ज़्यादा है, अगर निकाला ना तो थोड़ा लफड़े हो जाएंगे, तो इसलिए खुद जाओ अभी। आ, तो अभी बात करें आगे, मज़ा आएगा क्रिकेट में, चैंपियंस ट्रॉफी अभी पूरा यंग टीम आएगा, तो आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो आगे चैंपियंस ट्रॉफी हम लोग जीतेंगे कि नहीं? पाकिस्तान में है चैंपियंस ट्रॉफी, मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान मुझे नहीं लग रहा है इंडिया वहाँ पर जाएगी, तो शिफ्ट हो जाएगा। इंडिया रूल करती है क्रिकेट पे, बीसीसीआई रूल करती है पूरा क्रिकेट पे, तो सीधी बात है यहाँ तो फिर पाकिस्तान और दुबई में खेला जाएगा, तो इंडिया की मैचेस जो है वो दुबई में रखी जाएगी। तो पूरा देखो स्टार्टिंग से ही लग रहा था इंडिया जीतेगी वर्ल्ड कप अब, तो आगे अभी देखेंगे क्या होगा। गंभीर आने वाला है, hardikpandya कैप्टन रहेगा, ओडीआई का कैप्टन Rohit Sharma ही रहेगा, टेस्ट का भी कैप्टन Rohit Sharma ही रहेगा। देखेंगे अभी आगे जो भी होगा। आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो? अभी तो सीधा चैंपियंस ट्रॉफी पे ध्यान देंगे हम लोग। कॉन्ग्रेचुलेशंस टू इंडिया, बहुत ही अच्छा विन था, बहुत मज़ा आया, पूरा मैच देखने में मज़ा आया। थोड़ा टाइम थोड़ा मुंह में थे गोटे, पर।
बाद में हार्दिक पांड्या, बुमराह, इन सबने सब वापस सही जगह पे लगा दिए अपने गोटे वोटे। तो मज़ा आया। सब्सक्राइब करो रतन वाइन्स को, अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेगी। थैंक यू सपोर्ट के लिए। सत्रह सौ सब्सक्राइबर हम लोगों ने कर दिए और आगे बढ़ना है तो सब्सक्राइब करो।